Students, half yearly exam 2022-23 का ट्वेल्थ क्लास का इंग्लिश paper हम देख रहे हैं यहाँ पर, उसके Solution को भी देखेंगे। ये आपके एक ज़िले से भेजा गया स्टूडेंट के द्वारा, इसका Solution भी हम बताएंगे। आप भी अपने ज़िले का जो पीडीएफ बना करके, जैसा आप पीडीएफ देख रहे हैं बिल्कुल साफ सा पीडीएफ है, तो इसी तरह से साफ पीडीएफ आप बना करके अपना भेज सकते हैं और साफ पीडीएफ को हम सॉल्व कर देंगे। साफ होना चाहिए पीडीएफ। whatsapp नंबर नीचे डिस्प्ले हो रहा है वीडियो के, वहाँ पर आप भेज सकते हैं। और साथ ही साथ ये paper जो है आपके अर्धवार्षिक के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, हाफ ईयरली के लिए, साथ ही साथ ईयरली एग्जाम जो होगा आपका उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ईयरली एग्जाम के लिए भी आपको इसको पढ़ना चाहिए। चलिए पहले क्वेश्चन को देखते हैं। आप एक रीडिंग पैसेज दिया गया छोटा सा, इस पैसेज को पढ़ना है। यहाँ से ये पैसेज स्टार्ट है और यहाँ तक ये खत्म हो जाता है। तो इस पैसेज को आप एक बार पढ़ लेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। बहुत अच्छा इसमें पैसेज दिया गया है और इसमें जो है आप अपने आप को कैसे सही कर सकते हैं ये चीज़ें थोड़ी सी बताई गई हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन की बात करें। इन सभी क्वेश्चंस के Answers भी हम देखेंगे, उसके लिए आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछा गया है, who can steer की, uh, steer clear of all difficult, uh, dangers and difficulties। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, who can steer clear of all danger and difficulties। दूसरा जो क्वेश्चन पूछा गया, how is a man builder of his own future। उसके बाद थर्ड जो क्वेश्चन पूछा गया, give a summary of the above passage. इसके बाद में फोर्थ जो क्वेश्चन है, ए, जिसमें ए पार्ट पूछा गया, explain the underline word. Underline का वर्ड का मतलब यहाँ पे दिया गया, अंडरलाइन तो नहीं दिया गया लेकिन वर्ड दे दिए गए हैं। सबसे पहला वर्ड जो है इसमें रिजोल्यूशन है और दूसरा जो वर्ड दिया गया है इंडस्ट्रियस दिया गया है। ठीक है, तो ये आपका दो वर्ड है जिसको हमें एक्सप्लेन करना है। इसके बाद इसमें और भी क्वेश्चन है जिसका बी पार्ट जो है आपका चौथे क्वेश्चन का, इसमें पूछा गया give a suitable title of the above passage. और पांचवा जो प्रश्न पूछा गया है, find the word from the passage whose antonym is. वहां पे आपको वर्ड जो है पैसेज से उनके वो वर्ड फाइंड आउट करने हैं जिनके एंटोनियम यहाँ पे दिए गए हैं, जिनके विलोम शब्द यहाँ पे दिए गए हैं। तो इनको भी हम देखेंगे। तो चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं Solution को, और पहले क्वेश्चन में जो आपसे पूछा गया उसके आंसर को देखते हैं। इसमें जो पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, who can steer clear of all dangers and difficulties, इसका जो पहला आंसर जो हम देखेंगे तो देखिए पहला आंसर जो है आपको मैंने यहाँ पे लिख दिया है। इसका आंसर हो जाएगा a man who possesses a strong will and a firm determination can steer clear of all danger and difficulties. तो ये इसका आंसर हो गया। अब दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। दूसरा जो क्वेश्चन पूछा गया, how is a man builder of his own future. तो यहाँ पर कैसे इंसान अपना जो है अपने फ्यूचर का निर्धारक होता है और बनाने वाला होता है। The man who labours hard with a strong resolution and an unshaken will could achieve success and thus he is a builder of his own future. तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर जो है हो जाएगा। उसके बाद हम आप बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन का। थर्ड क्वेश्चन में आपसे पूछा गया give a summary of the above passage. तो यहाँ पे हमने थर्ड क्वेश्चन की समरी भी लिखी है। समरी क्या है, a man who possesses a strong will and firm determination could accomplish success in his life फिर full stop, man must be persevering and must exert himself to shape out his destiny. Man who does not work hard and labour could bring misery and suffering to himself. Thus, to gain wealth, fame and power, he must labor with a strong resolution and unshaken will and thereby could make his own future. तो इस तरह से आप इसकी समरी को लिख सकते हैं। सबसे कम वर्ड्स में जो है आपको समरी जो है एक तिहाई शब्दों में लिखनी होती है। उसके बाद जो चौथा क्वेश्चन इसमें पूछा गया, explain the underline word resolution and industrious. तो सबसे पहले हम बात करते हैं अंडरलाइन वर्ड जो रिजोल्यूशन है, रिजोल्यूशन के बारे में। तो resolution here means strong determination. A man who works hard with a strong resolution and powerful accom-, uh, powerful will accomplish success. ठीक है, तो इस तरह से रेजोल्यूशन को जो है आप जो है बता सकते हैं वर्ड को यूज करके। अब इसमें जो दूसरा एक्सप्लेन करना है आपको वर्ड, इसमें इंडस्ट्रियस है, तो इंडस्ट्रियस को एक्सप्लेन कर लेते हैं। ये दूसरे वर्ड का आंसर जो हम देखेंगे यहाँ पे, इंडस्ट्रियस मीन्स लेबरियस और hard working. By being industrious और प्रिजर्विंग one can make his future. तो इस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। केवल आप मीनिंग भी लिख सकते हैं एक लाइन में, जो मैंने यहाँ पे लिखा है ये भी आपका आंसर सही है, और यहाँ पर रिजोल्यूशन का जो आंसर है ये भी आपका यहाँ तक सही है। बाकी आप आगे का लिखना चाहें ना लिखना चाहें कोई इशू नहीं है। इसके बाद जो है आपका एक्सप्लेन, एक्सप्लेन कर दिया हमने। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया इसमें सुटेबल टाइटल पूछा गया, give the suitable, suitable title of the above passage. तो इस पैसेज का जो सुटेबल टाइटल हो जाएगा, a suitable title to the given passage may be a man of strong will. ठीक है, ये इसका जो है एक पैसेज का जो है टाइटल हमारी तरफ से आपको बताया जा रहा है। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट पार्ट जिसमें पूछा गया है फेलियर का, फेलियर जो यहाँ पे दिया गया है ये किस शब्द का एंटोनियम है आपसे पूछा गया है। तो फेलियर जो है सक्सेस का है, आप जो है इसमें देख सकते हैं जो भी आपका पैसेज है, मैं आपको पैसेज दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले फेलियर देखते हैं। फेलियर का जो वर्ड आपका निकला हुआ है ये निकला है आपका सक्सेस से, तो ये रहा सक्सेस जो वर्ड है इसका अपोजिट दिया गया है आपको फेलियर। ठीक है, तो आप देख सकते हैं, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहा आपका फेलियर। ठीक है, इसका जो आपका अपोजिट हो जाएगा वो किसका, फेलियर किसका अपोजिट है, सक्सेस का। दूसरा है मिसफॉर्च्यून, तो मिसफॉर्च्यून किसका अपोजिट है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ये फॉर्च्यून का अपोजिट है, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट एक और वर्ड दिया गया है जिसको आप देख सकते हैं, चलिए मैं उसको भी दिखा देता हूँ, जिसमें आपसे पूछा गया है डेंजर जो है ये किसका अपोजिट है, तो डेंजर जो होता है खतरा होता है, और क्लियर मतलब सब कुछ साफ। तो यहाँ पर जो है हमारा क्लियर वर्ड जो आ जाएगा, ये रहा क्लियर, ये इसका क्लियर का अपोजिट जो है डेंजर आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से आपको ये पैसेज पूरा सॉल्व करना था जो मैंने आपको सॉल्व कराया। अब आते हैं हम दूसरे सेक्शन में, जो सेक्शन बी है आपका राइटिंग सेक्शन। सबसे राइटिंग सेक्शन में आपसे जो टॉपिक दिए गए हैं इनमें से 150 वर्ड्स में जो है आपको एक क्या है, एक टॉपिक पे ऐसे लिखना है। तो पहला जो है इसमें मोबाइल फोन्स, बून और कर्स। उसके बाद में आपका नेक्स्ट जो है वाटर इज लाइफ।
नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें पूछा गया है international yoga day. Next part में बोला गया है पोल्यूशन प्रॉब्लम इन इंडिया और उसके बाद में मीन्स ऑफ चेकिंग टूरिज्म। तो यहाँ पर जो है आपको पांच हैं, पांचों में से किसी एक पर जो है आपको अपना एसे को लिखना था। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऐसे तो आप आसानी से लिख सकते हैं, लेटर भी आप आसानी से लिख सकते हैं, लेटर में भी कोई इशू नहीं है। आपको एक लेटर लिखना है टू द एडिटर को, और एडिटर जो है इसमें क्या है, टाइम्स ऑफ इंडिया, ठीक है। एडिटर कौन, कौन से एडिटर को लिखना है, टाइम्स ऑफ इंडिया को लिखना है। डिस्कसिंग करना है आपको, डिस्कशन करना है evil of the child marriage system. इसके बाद जो है आपसे और पार्ट में भी पूछा गया है जिसमें राइट करना है फिर से आपको लेटर सब डिविजनल ऑफिसर को, टेलीफोन, जो टेलीफोन के सब डिविजनल ऑफिसर हैं आगरा के, रिगार्डिंग फ्रीक्वेंट टेलीफोन डिसऑर्डर्स, ठीक है। तो ये भी आपको एप्लीकेशन लिखनी है। तो दोनों में से कोई भी एप्लीकेशन लिख सकते हैं और इस टाइप के एप्लीकेशन मैं करवा चुका हूं और आने वाले समय में दोबारा भी आपको करवाया जाएगा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट सी सेक्शन में, ग्रामर सेक्शन जो आपको करने हैं, तो इसके भी सॉल्यूशंस देखेंगे। यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है आपको इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करना है, दूसरे क्वेश्चन में आपको सिंपल सेंटेंस बनाना है, तीसरे क्वेश्चन में कंपैरेटिव डिग्री चेंज करनी है और फिर चौथा जो है आपको करेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट जो है यहाँ पर है आपका right antonym of the following, domestic का और रिवील का जो एंटोनियम यानी विलोम आपको लिखना है। Write one of the, one word of the following, one who loves mankind और a person who believes in God, इन दोनों के जो है वन वर्ड आपको लिखना है, एक शब्द लिखना है इनका। तो चलिए इनके आंसर्स को देखते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका क्या आंसर रहेगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है इसका सॉल्यूशन बताता हूं मैं आपको। तो आंसर देखते हैं। Shyam said good night Prashant, we will meet again tomorrow. Indirect narration में चेंज करना है। तो चलिए इसका आंसर बता देता हूं मैं आपको। इसका आंसर हो जाएगा Shyam bade good night to Prashant and said that they would meet again the next day. इसका मतलब है राहुल ने प्रशांत को शुभ रात्रि दी और कहा कि वे अगले दिन फिर मिलेंगे। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है Ram is an intelligent boy, he is very punctual, he studies in twelfth class. इसको सिंपल सेंटेंस में आपको बनाना है। तो चलिए इसको देखते हैं सिंपल सेंटेंस क्या होगा। Ram is an intelligent and very punctual boy who studies in twelfth class. ये आप जो है आसानी से बना सकते हैं, या फिर आपको अगर ये अच्छा नहीं लगता है तो और भी बनाया, मैंने दूसरा पार्ट भी बनाया है। Ram is an intelligent boy who is very punctual and studies in twelfth class. तो आपने दोनों, दोनों में से जो भी लिखा है वो आपका सही है। नेक्स्ट पार्ट जो है इसमें आपसे पूछा गया है iron is one of the heaviest metals. यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री आपको यूज करनी है। तो देखिए इसका सिंपल सा हो जाएगा, iron is heavier than most other metals. तो ये कंपैरेटिव डिग्री में हमने मोस्ट लगा करके जो है इसको सही कर दिया। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट जो है पूछा गया है I congratulates you for your success, correct करना है इसको। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आई के साथ में एस या एस लग गया, यही मिस्टेक है इसमें। तो यहाँ पे आएगा I congratulate you on your success, बस एस या एस जो लगता है बहुवचन के साथ उसको हटा दिया है। नेक्स्ट जो पार्ट है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे पूछा गया है डोमेस्टिक का जो है आपको अपोजिट बताना है, रिवील का अपोजिट बताना है। तो डोमेस्टिक का क्या हो जाएगा, तो डोमेस्टिक का अपोजिट जो हो जाएगा वो हो जाएगा वाइल्ड, या फिर नॉन डोमेस्टिक, या फिर नॉन फैमिलियर, ठीक है। इसके बाद आपका जो है नॉन फैमिलियर है, और इसके बाद जो है नेक्स्ट जो है रिवील। रिवील का जो आपका अपोजिट वर्ड हो जाएगा वो कॉन्सील हो सकता है, डिनाई हो सकता है, डिस्प्यूट हो सकता है, डिसेंट हो सकता है और हाइड भी हो सकता है। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट पार्ट है जिसमें आपसे पूछा गया वन हु लव्स मैनकाइंड, इसके लिए वन वर्ड क्या होगा, तो इसको बहुत ही एक स्पेशल वर्ड बोला जाता है जिसको बोलते हैं फिलांथ्रोपिस्ट। फिलांथ्रोपिस्ट तो इसका मतलब होता है लोको, लोको पर, लोकोपका, पकारक, या फिर बोलते हैं इसको, अगर लोकोपकारक ना बोल सकें तो आप बोल सकते हैं जनहितैषी या परोपकारक, ठीक है। और जो दूसरा वर्ड इसमें एक दिया गया है a person who believes in God, आप जानते हैं जो भगवान में आस्था रखता है उसको आस्तिक बोलते हैं, तो आस्तिक के लिए हम यूज करते हैं थीस्ट। तो यहाँ पे हो गया आस्तिक या आस्तिकवादी या ईश्वरवादी, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया, आपको हिंदी में भी मैंने सारा चीज समझा दिया। आते हैं अगले पार्ट की तरफ, तो यहाँ पे आपके क्वेश्चंस यहाँ तक कंप्लीट कर लिए हमने। नेक्स्ट पार्ट देखिए, use the following items in your words to make their meaning clear. तो इनको आपको जो है थ्रू एंड थ्रो और कीथ एंड किल्न दोनों को यूज करना है, ठीक है। इसके बाद में है right antonym of the following, यहाँ सिनोमियम, सॉरी सिनोमियम्स यानी कि सिमिलर वर्ड लिखने हैं। इसमें वेलनेस और फ्रीडम का जो है सिनोमियम आपको बताना है। इसके बाद जो है इसमें आपसे पूछा गया है use the following sentence of your own words, तो आपको जो है इनको आपको मीनिंग इनको एक्सप्लेन करनी है, कैरियर और कैरियर और चाइल्डिश और चाइल्ड लाइक, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट जो पार्ट है use the following phrasal verb in your sentence to make their meaning clear, to call names और दूसरा है to nip in the bud, ठीक है। ये सारे के सारे आपके क्वेश्चन है जिनके हम सॉल्यूशंस अब यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन से हम जो स्टार्ट करते हैं, आपका क्या क्या होगा आंसर। तो यूज करते हैं थ्रू एंड थ्रू को, फिर उसके बाद में कीथ एंड किल्न को। तो सबसे पहले थ्रू एंड थ्रू से सेंटेंस बनाते हैं। He was already soaked through and through, वह पहले से ही पूरी तरह से भीग चुका था। इस तरह से हमने इस वर्ड को यूज किया। अब हम दूसरा वर्ड जो है कीथ एंड कीन को यूज करते हैं। तो यहाँ पर जो हो जाएगा the man was such a scourge He even loathed his own kith and kin. थोड़ा सा वर्ड थोड़ा सा अलग है ये, इसलिए इसको हमको अलग तरीके से बनाना होगा। वह आदमी एक ऐसा बदमाश था, वह अपने परिजनों और रिश्तेदारों से भी नफरत करता था। कीथ कीथ एंड कीन का मतलब होता है आपके सगे संबंधी, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, इसमें क्या पूछा गया है, write synonym of the following. तो वेलनेस का सिनोनिम बताना है, फ्रीडम का बताना है। तो देखिए वेलनेस का जो हो सकता है ये क्या होगा आपका, एक हो सकता है फिटनेस, ठीक है, आपका फिटनेस हो जाएगा। इसके अलावा जो है आप वेलनेस का हेल्थ भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये सारे के सारे आंसर सही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप उसके अलावा जो है क्या बोल सकते हैं, वेलनेस के अलावा जो है आप बोल सकते हैं शेप। वेलनेस का जो सिनोनिम हो सकता है वो शेप भी हो सकता है। उसके अलावा और भी हो सकता है जिसमें आपका फिटनेस बता दिया, शेप बता दिया, स्ट्रेंथ हो सकता है, ठीक है, तो स्ट्रेंथ हो सकता है आपका। इसके अलावा जो है आपका एक और वर्ड जो बनता है उसको हम बोलते हैं वर्ड्योर, ठीक है। तो ये सारे हो गए। अब हम फ्रीडम की बात करें तो फ्रीडम में क्या-क्या हो सकता है, तो फ्रीडम का हो जाएगा एबिलिटी। तो फ्रीडम का बता रहा हूं मैं आपको, फ्रीडम का आपका हो सकता है एबिलिटी, या फिर हो सक, आपका हो सकता है एग्जेम्पशन, या फिर आपका हो सकता है फ्लेक्सिबिलिटी, या इसके अलावा हो सकता है आपका इम्यूनिटी, ठीक है, ना इम्यूनिटी नहीं होगा, और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं, इम्यूनिटी भी हो जाता है, ऐसे नहीं है। तो आप इतने वर्ड्स को भी आप देख सकते हैं। इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट पार्ट पे। नेक्स्ट पार्ट में आपसे पूछा गया है use the following sentence of your own so as to bring out difference in their meaning clear. अब दोनों में अंतर बताना है। यहाँ पे कैरियर है जिसमें आई ई आर लगा है, इसमें कैरियर है जिसमें आपका डबल ई आर लगा है। तो सबसे पहले हम इसको बात करते हैं कैरियर और कैरियर में डिफरेंसेस को जो है, I want to call a baggage carrier to help me, ठीक है, मैं एक बैगेज कैरियर जो है आपका मालवाहक को बुलाना चाहता हूं अपने मदद के लिए। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे C A double I R double R E R को हमने जो है सॉल्व किया। C A double R E R, carrier मतलब जो आपका स-, अ, ढोने वाला माल होता है ना, उसको हम बोलते हैं कैरियर। अच्छा, एक होता है कैरियर जिसका हम बोलते हैं अपना जो है आने वाला भविष्य जो बनाएंगे कैरियर, तो उसको हम देख सकते हैं। तो Delta Airlines is one of the largest carrier in the US, ये भी आपका कैरियर का ही एग्जाम्पल है, ठीक है, तो दोनों ही एग्जाम्पल है। अब इसके बाद में हम कैरियर की बात करें तो ये वाला जो कैरियर है इसको मैंने लिखा नहीं क्योंकि ये सिंपल सा है, तो इसमें हम आसानी से बता सकते हैं। Everyone wants to bring his career, career bright, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हैं। और everyone wants to to, everyone, everyone wants to be a successful career, ठीक है। तो इस तरह से आप कोई भी वर्ड अपने कैरियर के बारे में इस तरह से बना सकते हैं। ये कैरियर थोड़ा सा अजीब था इसलिए मैंने आपको यहाँ इसका लिख करके बता दिया। इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है इसमें आपको एक चाइल्डिश है और एक चाइल्ड लाइक है, ठीक है, इसको बनाना है। तो सबसे पहले चाइल्डिश की बताते हैं, फिर उसके बाद में हम जो है देखिए, the teacher told the children stop to calling names of each other. तो यहाँ पर जो है आपसे क्या बोला गया है, अच्छा यहाँ पर जो है चाइल्डिश और चाइल्ड लाइक, इसको मैं बताता हूँ। पहले हम जो है कॉल, यहाँ ये वाला चौथा question, the use the following phrasal verbs in your sentence to make their meaning clear. तो इनके हमको मीनिंग क्लियर करने हैं, तो हम दोनों मीनिंग बताते हैं, टू कॉल नेम्स और to nip in the buds, दोनों को देख लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे देखिए, the teacher told the children stop to calling names of each other. तो यहाँ पर देखिए क्या बोला गया है, टू स्टॉप टू कॉल, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे टू कॉल नेम्स, तो यहाँ पर जो है यहाँ पे to call names of each other, तो यहाँ पे कॉलिंग लिखा है, आप कॉल्स भी कर सकते हैं, तो यहाँ पे हमने इसको यूज कर दिया। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है आपका to pin, to nip in the bud, तो to nip in the bud को हम लिखेंगे Radha asks to Sita to nip the, nip the in the bud, nip the in the bud all bad habits before marriage. Radha ने सीता को विवाह से पहले सभी बुरी आदतों को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए या खत्म करने के लिए कहा। तो इस तरह से जो है ये आपका to nip the in the bud, ये वाला जो हमने यूज किया निप इन द बड, तो आप इसको कर सकते हैं, ठीक है, nip to nip in the bud. तो यहाँ पर जो है आपको ये द दो बार लग गया, तो इस द को हटा देना, ये द मिस्टेक से लग गया। तो Sita, Radha asked to Sita to nip in the bud all bad habits before marriage, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे ये आपका द जो है बाय मिस्टेक लग गया था। अब इसके बाद जो है क्वेश्चन आपका नेक्स्ट पार्ट, इसमें देखिए चाइल्डिश और चाइल्ड लाइक, तो ये चाइल्डिश तो ये बचपना होता है और चाइल्ड लाइक जो है बिहेवियर होता है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं every small child behave as childish, ठीक है। और यहाँ पर जो है आप कह सकते हैं my friend behaves like child like, ठीक है। तो इस तरह से आप इसका वर्ड बना सकते हैं। ये सिंपल सा वर्ड है तो इसको आप इजीली बना सकते हैं। मैंने आपको एग्जांपल्स भी बताए, ऊपर वाले सॉल्व करके बताए। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको हम डिस्क्राइब करेंगे। अब अब अगला जो प्रश्न है इसमें पूछा गया है ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। आपको छोटा सा पैराग्राफ दिया गया है, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। तो पहले मैं आपको हिंदी में एक बार दिखा देता हूँ। कुछ वर्ष पूर्व जर्मनी का एक लड़का जिसकी उम्र दस वर्ष की थी एक ज्योतिषी के पास गया। उस बच्चे ने अपना हाथ ज्योतिषी को दिखाया और उससे पूछा, श्रीमान क्या मैं विश्व का बादशाह बन सकता हूँ?
उस बच्चे की महत्वाकांक्षा को देखकर ज्योतिषी ने उसका हाथ देखा और कहा, तुम्हारे हाथ में ऐसी रेखा नहीं है जिससे ज्ञात हो सके कि तुम बादशाह बनोगे। इसके बाद वह लड़का, मतलब यहाँ पे सारा दिया गया, वह लड़का वहाँ से चुपचाप चला गया। घर पहुंचकर उस बच्चे ने चाकू से अपने दोनों हाथों पर एक रेखा खींच दी। घाव सही हो जाने पर वह पुनः ज्योतिषी के पास गया। उसने अपना हाथ दिखलाया और यह देखकर ज्योतिषी उस बालक के साहस पर चकित हो गया। यह बालक और कोई नहीं, जर्मनी का तानाशाह हिटलर था। तो अब इसको आपको इंग्लिश में अनुवाद करना है, तो चलिए इसका इंग्लिश अनुवाद बता देता हूँ। तो ये रहा आपका इंग्लिश अनुवाद। तो यहाँ पर जो है हम देखते हैं क्या है इसका इंग्लिश अनुवाद कैसे बनेगा। तो इस तरह से इसका कुछ हिंदी अनुवाद बने, इंग्लिश अनुवाद बनेगा हिंदी का। कुछ वर्ष पूर्व जर्मनी का एक लड़का जिसकी उम्र दस वर्ष थी एक ज्योतिषी के पास गया। A few years ago a boy from Germany who was ten years old went to an astrologer. पहले लाइन का आपका अनुवाद यहाँ तक हो जाएगा। इसके बाद उस बच्चे ने अपने हा-, अपना हाथ ज्योतिषी को दिखाया और उससे पूछा। The child shows his hand to the astrologer and asked him, श्रीमान क्या मैं विश्व का बादशाह बन सकता हूँ? Sir can I become the king of the world. <clears throat> उस बच्चे की महत्वाकांक्षा को देखकर ज्योतिषी ने उसका हाथ देखा और कहा, seeing the ambition of, seeing the ambition of that child the astrologer looked at his hand and said, तुम्हारे हाथ में ऐसी रेखा नहीं है जिससे ज्ञात हो सके कि तुम बादशाह बनोगे। तो दे, उसने said, there is no such line in your hand to know that you will become the king. इसके बाद वह लड़का वहाँ से चुपचाप चला गया। The boy left silently from, silently from there. घर पहुंचकर उस बच्चे ने चाकू से अपने दोनों हाथों पर एक रेखा खींच दी। On reaching home the child drew a line on both his hands with a knife. घाव सही हो जाने पर वह पुनः ज्योतिषी के पास गया। After the wound was healed it again went to the astrologer. उसने अपना हाथ दिखाया। He showed his hand. यह देखकर ज्योतिषी उस बालक के साहस पर चकित हो गया। The astrologer was amazed at the courage of the boy by seeing this. यह बालक और कोई नहीं, जर्मनी का तानाशाह हिटलर था। The boy was none other than Hitler, the dictator of Germany. तो इस तरह से आपको जो है सिंपलेस्ट वर्ड में है इसको ट्रांसलेट कर देना था, जो मैंने अभी आपको लिख करके दिखाया है। बहुत ईजी सा क्वेश्चन था और अच्छा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट जो लिटरेचर सेक्शन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर जो है answer any two of the following questions. तो यहाँ पर जो है पहला क्वेश्चन है what did Mister Hamel write on black board, what did it mean. दूसरा जो क्वेश्चन है ये बुक से क्वेश्चन है, आसानी से आप कर सकते हो, करवाने की आवश्यकता नहीं है। जो चीज़ें मैंने करवा दी हैं उनको आप देख सकते हो, और इनकी भी आवश्यकता हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, इनके भी आंसर्स आपको दे दिए जाएंगे। ऑलरेडी मॉडल सेट्स आपके सॉल्व करवाए गए हैं, जो उनको देख लेना। 2022 के मॉडल सेट्स एक बार जरूर देख लेना, उसमें से बहुत सारे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में। और साथ ही साथ आपके 2023 के जो मॉडल पेपर्स आने वाले हैं उनको भी हम सॉल्व करवाने वाले हैं, तो उसके लिए भी आप बिल्कुल बेफिक्र तैयारी करने के लिए तैयार रहें। और साथ ही साथ आपके लिए आईएमपी चल रहे हैं, आईएमपी देखना ना भूलें। आईएमपी क्वेश्चंस जो हैं उनकी सीरीज स्टार्ट कर दी है हमने, तो उन क्वेश्चंस को जरूर एक बार चेक करें, ठीक है। और प्लेलिस्ट आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। और जितनी बार मैं आपको बोलता हूँ हमेशा शेयर कर दीजिए, आप शेयर जरूर करें, यही आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि आपका जो शेयर है वो दूसरे स्टूडेंट्स की मदद कर सकता है। तो चलिए यहाँ पर दूसरा जो क्वेश्चन है, who led Gandhi to Champaran and why, जो है गांधी को चंपारण कौन और क्यों ले गया। उसके बाद में why does the author say garbage to them is gold. इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें पूछा गया है answer any one of the following question. तो यहाँ पर जो है आपको एक का ही आंसर देना है, why was it so difficult for the teacher to leave his school. और उसके बाद में attempt a character sketch of peddler in the story, ठीक है। तो आपको पेडलर का जो है कैरेक्टर स्केच जो है आपको बताना है। रीड द फॉलोइंग स्टैंजा, यहाँ पे स्टैंजा दिया गया है, इसको आपको पढ़ना है और उसके बाद में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो भी देने हैं। मैंने आपको जो है, अ, सेंट्रल आइडिया भी बताया था, वो भी मैं बताऊंगा, उसके आंसर्स भी मैंने दिए थे, आपने पढ़ा नहीं होगा तो आपसे ये 4 नंबर का क्वेश्चन छूट चुका होगा। तो यहाँ पर देखिए पहला जो स्टैंजा है what does the earth teach us, दूसरा जो है what does poet mean to achieve by counting up to 12, और उसके बाद में थर्ड जो क्वेश्चन पूछा गया what is significance of keeping quiet, और उसके बाद में point out the figure of speech used in the above line. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पर जो आपका दो सेंट्रल आइडियाज दिए गए हैं, जिसमें आपका ए थिंग ऑफ ब्यूटी है और दूसरा है ए माई मदर एट 66। तो इन दोनों को मैंने करवा रखा है, आप देख सकते हैं। ये वीडियोस अगर आपने नहीं देखा है, ए थिंग ऑफ ब्यूटी का central idea of the poem a thing of beauty and central idea of my mother at 66, ये सब दिया गया है। सेंट्रल आइडिया बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है। ये वीडियो मैंने एक महीने पहले डाल दिया था आप लोगों के लिए, ठीक है। 4 नंबर लिखा भी है मैंने, 4 नंबर पक्का, 4 नंबर पक्का। तो आपने किया नहीं होगा, यही आपसे मिस्टेक होती है कि आप लोग जब वीडियो हम डालते हैं तो आप लोग जो है उस पर रिस्पॉन्सिबल रूप से जो है कार्य नहीं करते, यानी कि अपने आप को इन्वॉल्व नहीं करते। इसके अलावा जो एलिमेंट्री स्कूल इन क्लासरूम, वो वाला है एनिफर, आंट जेनिफर्स टाइगर जो है, इसका भी मैंने आपको चार नंबर का जो है आपको सेंट्रल आइडिया करा दिया। सिंपलेस्ट वर्ड में हिंदी में करवाया है, सब कुछ समझाते हुए हिंदी में समझाया है। और कीपिंग क्वाइट, इसका भी मैंने जो है आपको सेंट्रल आइडिया कराया है। तो इन पांचों पोएम्स के जो है मैंने सेंट्रल आइडिया दे दिए हैं। अगर आप चाहते हैं तो इसको देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस सेंट्रल आइडिया के लिस्ट भी दे दूंगा जिसमें पांचों पोएम आपको मिल जाएंगे और साथ ही साथ इनके सॉल्यूशन को समझाया हुआ जो वीडियो है वो आप देख पाएंगे। तो यहाँ पर आप प्ले लिस्ट जरूर देख लेना। नेक्स्ट जो पार्ट है उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पे answer any two of the following, तो कोई भी दो के आंसर्स देने हैं। पहला, why do people in modern world want to escape. दूसरा है how did author travel to Antarctica. और थर्ड है what was the condition of the man who arrived at Sadao's door door step. Sadao के डोर स्टेप पे जो आदमी पहुंचा था उसकी क्या कंडीशन थी आपको बताना है। और answer any one of the following, कोई भी एक का आंसर देना है। Write the character sketch of Hana और how is Grand Central Station a symbol of escape. ठीक है, तो ये भी आपको एक्सप्लेन करना है। सात नंबर का क्वेश्चन है। तो इस तरह का paper आपका आया हुआ है। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा Share करना बिल्कुल ना भूलें और प्लेलिस्ट आपके सामने आ रही है, इसको जरूर देख लें। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और Share करना बिल्कुल ना भूलें।